Hello dear students, welcome back to our platform Jk Study. तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jkp border battalion recruitment के Mock test analysis के बारे में। तो हमने कुछ दिन पहले jkp border battalion का सेकंड Mock test conduct करवाया था, तो उसका आज हम इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। और इस वीडियो के थ्रू आप अपनी रैंक और अपने स्कोर को भी देख सकते हैं कि आपका कितना स्कोर रहा है उस Mock test में और आपकी कितनी रैंक रही है उन सभी कैंडिडेट्स में जिन कैंडिडेट्स ने इस Mock test को अटैम्प्ट किया था। और इस एनालिसिस के साथ साथ आप फिर देख सकते हैं कि क्या अभी आप सेफ जोन में चल रहे हैं और आपकी प्रिपरेशन ठीक चल रही है या फिर आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो ये सभी कुछ आप इस वीडियो में जान सकेंगे। और इस वीडियो के एंड में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले हम देखते हैं इस पूरे Mock test का एनालिसिस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कितने स्टूडेंट्स ने इस Mock test को यहाँ पे दिया। तो अगर हम बात करते हैं तो टोटल कैंडिडेट्स जो अपीयर हुए थे वो थे 303। इस बार जो Mock test है उसमें कम ही कैंडिडेट्स अपीयर हो पाए, हालाँकि पिछले Mock test में ज़्यादा कैंडिडेट्स ने इनको अटैम्प्ट किया था। और उसमें जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पास रहे हैं वो रहे हैं 75। और जहाँ पे इस Mock test की अगर हम कट ऑफ की बात करें जाए तो वो रही है 69, यानी कि जो आपका 100 मार्क्स का पेपर था उसमें से जो अगर हम कट ऑफ निकालते हैं तो वो 69 रहती है। और जिन स्टूडेंट्स ने कट ऑफ को क्लियर किया है वो है 43 स्टूडेंट्स। बाकी स्टूडेंट्स जो है वो कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए हैं। यानी कि अगर हम इसको अगर फाइनल एग्जाम्स की तरह देखें तो 100 में से यहाँ पे 303 में से केवल 43 स्टूडेंट्स जो हैं वो इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई करते हैं। और वो 43 स्टूडेंट्स कौन हैं वो हम नीचे लिस्ट में देखेंगे। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे बता दें कि इसकी, इस Mock test की जो कट ऑफ है वो 69 इसलिए गई है क्योंकि ये Mock test easy था और कैंडिडेट्स की बहुत अच्छी प्रिपरेशन चल रही है, तो उसी को देखते हुए ये कट ऑफ 69 हमने तैयार की है। इसके अलावा आपके यहाँ पे काफ़ी डाउट्स रहते हैं कि फ़ाइनल जो एग्ज़ाम रहेगा उसकी कट ऑफ कितनी रहेगी, तो वो यहाँ पे सीधा सिंपल लॉजिक है। अगर पेपर आपका इजी रहता है तो कट ऑफ आपकी हाई जाती है, और अगर आपका पेपर जो है वो टफ रहेगा तो वो कट ऑफ जो है वो आपकी लो रहेगी। तो जैसा भी कुछ आपके फाइनल एग्ज़ाम में भी देखने को मिलता है। Mock test है आपका यही एनालिसिस करता है कि आपके, आपकी कैसी प्रिपरेशन चल रही है और आपकी इस वक्त क्या रैंक है बाकी अदर स्टूडेंट्स में से। तो तो जहाँ पे आप नीचे आकर यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट देख सकते हैं जिन भी कैंडिडेट्स ने इस टेस्ट में क्वालिफाई किया है, यानी जिनकी कट ऑफ जो है वो क्लियर हुई है और जिनकी अच्छी प्रिपरेशन चल रही है और वो यहाँ पे आपका जो फाइनल एग्ज़ाम रहेगा उसमें उनके पूरे चांसेस हैं कि वो फाइनल कट ऑफ भी क्लियर कर जाएँगे। अब जहाँ पे बाकी स्टूडेंट्स ये मत सोचना कि अगर हमारा इस लिस्ट में नाम नहीं है तो हमारा, हमारा जो फाइनल सिलेक्शन है वो नहीं हो सकता। तो जिन भी कैंडिडेट्स के 60 प्लस मार्क्स हैं उनकी भी तैयारी अच्छी चल रही है और उनके भी पूरे पूरे चांसेस है सिलेक्शन लेने के। लेकिन जिन कैंडिडेट्स के यहाँ पे 60 के बिलो मार्क्स हैं उन कैंडिडेट्स को अपनी प्रिपरेशन और यहाँ पे तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके इस Mock test में सिक्सटी बिलो मार्क्स आ रहे हैं तो आपकी यहाँ पे कमी रह रही है, आपके फाइनल सिलेक्शन में भी आपके आने के बहुत कम चांसेस रह जाएंगे। तो आप अपनी प्रिपरेशन को और बूस्टअप करें। तो हर एक जो कैंडिडेट है वो अपना इंडिविजुअल रिजल्ट अपने टेलीग्राम चैनल पर जाके देख सकता है, वहाँ पे हम पूरी लिस्ट अपलोड कर देंगे। वहाँ पे आप हर एक इंडिविजुअल यहाँ पे कैंडिडेट का रिजल्ट आप वहाँ पे देख पाएंगे। तो ये पूरा Mock test का एनालिसिस रहा है। इसके साथ साथ हमने इस Mock test के ज़रिए एक और चीज़ यहाँ पे नोटिस की है, वो चीज़ क्या रही है वो आप सभी देख सकते हैं कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने क्या किया है कि जो मैथ के क्वेश्चंस हैं उनको अटैम्प्ट नहीं किया हुआ है, सिर्फ जीके के क्वेश्चंस को अटैम्प्ट किया हुआ है। इसका ये रीज़न है कि सभी स्टूडेंट्स जो है वो जीके पर फोकस कर रहे हैं और मैथ और रीजनिंग पर फोकस बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, जो आपके एग्ज़ाम्स के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में डाल सकता है। क्योंकि जीके अगर ऐसा सब्जेक्ट है, क्योंकि वो यहाँ पे जीके कहीं से भी आ सकती है। अगर आपकी पढ़ी हुई जीके आपके एग्ज़ाम में अगर नहीं आई तो फिर आप वहाँ पे फंस जाओगे। लेकिन मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है और रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है जिनके फिक्स टॉपिक रहते हैं, तो वो अगर आप वहाँ से मैथ पढ़ो तो आपके वही यहाँ पे टॉपिक एग्ज़ाम में भी पूछे जाते हैं और आपके उतने ही नंबर एग्ज़ाम में भी बिल्कुल आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम कैंडिडेट्स अराउंड 95 कैंडिडेट्स जो है वो सिर्फ जीके पर फोकस कर रहे हैं और यहाँ पे मैथ और रीजनिंग पर फोकस बिल्कुल भी नहीं कर रहे। तो ये एक उनके लिए एक एडवाइस हमारी तरफ से है कि आप मैथ और रीजनिंग पर भी ज़रूर फोकस करें, नहीं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस यहाँ पे काफ़ी दूर हो जाएंगे अगर पैटर्न बदलता है। क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट्स प्रीवियस पैटर्न को देखते हुए स्टडी कर रहे हैं, जिसमें मैथ के यहाँ पे 12 से केवल 13 क्वेश्चन ही देखने को मिले थे। लेकिन ये कोई फिक्स नहीं रहता कि 12 से 13 क्वेश्चन ही आपके फाइनल एग्जाम में आएंगे। क्या पता मैथ के इस बार 25 क्वेश्चन आ जाएँ और सिर्फ जो कैंडिडेट सिर्फ जीके पढ़ रहे हैं तो फिर उनके लिए और प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए हमारी तरफ से आपको यही एक सजेशन है कि आप मैथ के यहाँ पे जीके के साथ साथ मैथ और रीजनिंग को भी ज़रूर पढ़ें। तो कल से हम मैथ और रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट भी लाएंगे, वहाँ से आप उनको ईजिली देख सकते हैं। तो ये थी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो सभी स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी थी। और बाकी कैंडिडेट्स और यहाँ पे कुछ पूछ रहे थे कि ट्वेल्थ को यहाँ पे क्या written exams होगा या नहीं, तो अभी तक कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है कि ट्वेल्थ यहाँ पे सितंबर को आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाए या फिर नहीं। तो जब तक कोई ऑफिशियल यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं आ जाती तब तक हम कुछ भी नहीं कह सकते। बाकी आप अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पे जारी रखें। इस सितंबर तक आपका जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पे होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो फ़िलहाल इस पार्ट में इतना ही था। बाकी हमने जो भी Mock test के अगर आपको क्वेश्चन जो मैथ के सॉल्वेशन चाहिए तो वो आपको यहाँ पे हम करवा देंगे। आप कमेंट सेक्शन में बता देना। और किस भी कैंडिडेट्स को अगर अपना इंडिविजुअल रिजल्ट देखना है तो वो टेलीग्राम पर जाकर अपना इंडिविजुअल रिजल्ट दे सकता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक यहाँ पे मिल जाएगा। तो फिलहाल इस पार्ट में इतना ही। तो इस वीडियो को लाइक करें और मिलेंगे अभी आपको हम नेक्स्ट पार्ट में।